बेटमा नगर में जूना बाजारे सित मा अनपुर्णा मंदिर परिसर में गुरुआर को विशाल भंडारे का आयोजन किया गया है। इस अउसर पर मा अनपुर्णा का विशेश रूप से शरंगार किया गया था। वहीं मंदिर को भी आकर्शक रूप से सजाय गया था। आदी बाठते थे। आज भी धार्मिक कार्यों के बाद मंदिरों की ओर से होने वाले अन्दान ने भंडारे का रूप ले लिया है। जिसके अनुसार एक बार जब विधर्व के राजा स्वैत मरने के बाद परलोग पूचे तो उन्हें बड़ी तेजी से भूख लगी जहां उन्होंने खाना मांगा तो उन्हें वहां किसी ने भी खाना नहीं दिया। राजा की आत्मा ब्रह्म देव के पास पहुची और उनसे पूचने लगी कि आखिर क्यों उन्हें भूख लगने पर भी खाना नहीं दिया जा रहा है। अन्नपुर्णा मंदीर में मां अन्नपुर्णा का भव्य भंडारा प्रारम्ब हो चुका है। सारे भक्त यहां प्रशादी ले रहे हैं और सभी भक्तों से निवेदन है कि आप आईए और मांपुर्णा के भंडारे में प्रशाद ग्रहन करिए। कि स्था पूरा वेटमा नगर के अंदर एक अलगी उत्सा देखने को मिल रहा है क्योंकि यहां पर बेटमा नगर के अंदर जो मा अंपुन्णा विराज माने आज बेटमा नगर के भक्तो की एक जहां पर बहुत बड़ी एक आस्था का केंद्र है मानपुल्णा मंदीर इस मंदीर के अंदर प्रतिवर्ष एक बहुत बड़ा बंड़ा का आई जिन होता यह बंड़ा सतत करीब और यहां का प्रशाद ग्रहन करती है मा शक्ति की आराधना के बाद जो बंड़ा रखा गया यहां पर बेटमा नगर की समस्त जनता और आसपास के छेत्री की जनता इस बंड़ा का प्रशाद ग्रहन किया है जहीं आता है हुआ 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 है हुआ है है आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल